पोरियर जंग नमस्कार गट्डा ज्षार न्यूज में आप सबों का स्वागत है आज की मुख बड़ी खबर NTP C के कोईला भंडार में लगी आग नहीं पहुची है अलांकि अभी यहां आग नई दिक के गाउं या पास आसपास के कलोण시यों तक नहीं पहुची है इस खरनन छेत्र के आसपास के कलोनियों और ग्राम इलाकों के साथ सम्मंदित कमपनी का कहना है कि यह आम लोगों को नुक्सान भी पहुचा सकती है जगा जगा धुआ ओठ रहा है अगर जल्द ही कोईले को नहीं हटाया गया तो आग विक्राल रूप धारण कर लेगा और फिर उस पर काबू पाना लगबग और सम्मंभ हो जाएगा दुर्गा पुजा दसाहरा दिवाली और छट के लिए S.E.R. ने रेलवे बोर्ड को भीजा 41 एक्सप्रेशल ट्रेंड चलाने का प्रस्ताव जार्गन को वहाँ पर मिला है मातर 20 ट्रेंड दुर्गा पुजास दसाहरा दिवाली और छट जैसे तियोहरेओं को देखते हुए दर्चिन पूरू रेलवे ने रेलवे बोर्ड को 41 मेल एक्सप्रेश ट्रेंड चलाने का प्रस्ताव भीजा है इन 41 ट्रेंड की सुची में जार्गन के तीन स्टेशनों से खुलने वाले कूल 20 ट्रेंड सामिल है जार्गन के उपचुना में दुंकास लूइस मरानी का नाम और बेर्मो से बाटूल रविंदर पांडी का नाम चर्चा पर है तो पेर्मो से एक नए नाम मिर्गांत सेखर पर भी चर्चा भी है 15 साल 9 माहराचु के मधुपूर विदायक मंतरी हाजी हुसन का निधन हो गया एक दिन पहले ही हराया था कुरणा को दो दिन का राजिक सोक रखा गया जार्खन राज के अलप संख्य कल्यान मंतरी हाजी हुसन का 74 वर्ष की उम्र में निधन हो गया 23 सिताबर को सांस लेने के तकलिप में उन्हें मेधनता में भरती कराया गया था जिसके बाद उनकी कोरोना पोजिटीव आई थी सनिवार की साम उनकी हिर्दाई गती रुख्रे से मोत हो गई इसलेकर राज सरकार ने दो दिन के सोक राज किये सोक की घुसना की है बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का छेत्र होने के कारज जार्खन में बारिस और बरजपात का अलर्ट जारी कर दिया है मोसम बिभाग ने बता है कि जार्खन के डाजथानी रांची समेत आसपास की इलाखे में आंसी कृप से बादल चाये रहेंगे जार्खन के अगले तीन दिनों तक बारिस और बजपात का अलर्ट जारी किया गया है जार्खन के PTS लाभुकों के लिए भेदी एक्सपायड चीनी सरकार के द्वारा जरूरत मन रासनकार धारियों को पलब्द कराए जाने वाली चीनी एक्सपायड होने के बावजूद भी जिले को सप्लाई कर देने का मामला परकास में आया है मामलास अग्यान में आने के बाद जीनी लदे ट्रक को सप्लाई करने वाली कमपनी को बेरंग वापस कर दिया गया है मामलास निवार देर साम चंदवार परकाण में स्तित S.C.I.E. के गोदा में जीनी अनलोडिंग के करम में सामने आया समागरी सपलाई को लेकर राय जस्तार पर टेंडर लेने वाले चतिसगर की कमपनी की लपरवाई की वज़ा से ऐसा हुआ है अगर यह जीनी लभू को के बीच वितरत हो जाती तो परिशानी खड़ी हो सकती थी वाई शेना दिवस की प्रेड में सामिल होगा राफेल इस सल वाई शेना ठास्वी वर्स्तगांट मनाएगी गज्याबाद में हीडन येर बेस पर वासिक प्रेड में विभीन विवानों को पर्देशित क्या जाएगा वाई शेना के एक अधिकारनी बता है कि 8 अक्टबर को वाई शेना दिवस की प्रेड में दूसरे विवानों की साथी राफेल विवान भी हिस्सा लेगा एक्टस मिष्टी मुखर जी का निधन हो गया बंगाले और हिंदी फिल्में में काम कर चुकी एक्टस मिष्टी मुखर जी का निधन हो गया है शुकरवार को किडिनी फेलियोर का निधन हो गया मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक उनका अंतिम संसकार से निवार को कर दिया गया है वही अचानक उनके निदन से उनके चाहने वाले सत्मे में है आपके खाते में क्यों नहीं आ रही है गैस सिलेंडर की सबसीडी क्या मोदी सरकार बं कर दी है गैस सिलेंडर की सबसीडेस में अब आम चर्चा हो रही है कि मोधी सरकार घेरोलो गयस पर सबसेटी को खत्म करने जा रही है जनकारी के मुताविक मई 2020 से कि घरेलो एलपेजी गयस पर मिलने वाले सबसेटी बैंक खाते में नहीं आ रही है इसको लेकर लोग लगातार बैंक खाते में भी चेक कर रहे हैं इसको लेकर आपको बता देते हैं कि बैंक खातों में अब गयास लेंडर पर मिलने वाले सबसीटी क्यों नहीं आ रही है दरसल घेरोलो गयास के दाम इतने कम हो गये हैं कि मई, जून, जुलाइ, अगस्त और सितंबर में भी ग्राहों को सबसीटी नहीं मिली है सरकास सबसीटी के रूप में सबसीटी और बिना सबसीटी वाले रसोईगे सिलेंडर की किमत में अंतर को देती है जब दोनों की किमत लगवग एक ही है, तो सबसीटी सुनी हो गई है प्याज के दामों में मिलेगा थोड़ी राहत अफगनिस्तान से बागा के रास्ते भारत पहुच रही ट्रक प्याज की बड़ी कीमुतों के बिच भारते आयतों को ने प्रोशी दिस अफगनिस्तान से प्याज मंगवाना शुरू कर दिया है गद दिवस अफगानी प्याज के 5 ड्रक अटारी सीमा पर इंटी ग्रेटेड जेक पोस्ट पर पहुँचे भारत में इन दिनों प्याज 40 रुपए परती किलो सुपर भीकरा है जब की अफगनिस्तान का प्याज काफी सस्ता है सनिवार को पाकिस्तान के बागा की रास्ते अफगनिस्तान से कुल 18 ड्रक भात मोचे इन में 22 ड्रक ट्राइफूट और प्याज के 5 ड्रक हैं प्याज के 4 ड्रक अमधिस्टर के आयातकों को जबकि एक ड्रक दिली के हैं आफगानिस्तान से आने वाला प्याज 15-18 रुपिय परती किलो के हिसाब से मंगवाया जा रहा है कल आइंग रिजल्ट जई एडवांस का हारतिय प्रोधोगिक संस्थान दिली जॉयंट एंट्रेस एक्जाम एडवांस के नतिजे कल यानी 5 अक्टबर 2020 को अपनी अधिकारिक वेवसाइट पर घोसित करेगा रिजल्ट जानी होने के बाद जई एडवांस 2020 की परिक्षा में भाग लेने वाले अभियारती जई की वेवसाइट जई tv.ac.in पर अपने परिक्षा परिक्षा परिणाम दीख सकेंगे जार्खन के संताल आदिवासियों के सहथ को राष्टी बजाद देगी कहा अरजुन मुंडा ने पाकोड के संताल आदिवासियों द्वरा उत्पादिस सहथ को अब केंद सरकार बेचेगी इससे सहथ को राष्टी बजार मिलेगा और इसका लाव सहथ उत्पादक संताल है सोने का भाव लागातार यदि आप सोना खरिदने का मन बना रहे हैं तो यह आप आपके लिए अच्छी ख़बर है जी हां करोना वायरस के कारण दुनिया भर में आठिक मंदी छाई है इसका असा सोने की किमत पर नजर आ रहा है कम जोर वेपार की वज़़ा से लगाता सोन करने का दालत में कपड़ा का रुबारी से 15 लाग की ठागी करने वाले शिक्षक पर 20 लाग का जुर्माना में विलम करने पर चार माह की अत्रिक सजाका भी प्रवधान कोटने अपने फैसले में किया है कोट के इस फैसले से सहर में ठर्व गिरों की कमा टुटी है आधार ल एक मार के अंदर छाती पूर्थी के तोर पर 21 लाक रुपवे का वुक्तान पक्षगा सुनिल कुमार को करने का अधिस्तिया है इसके साथ ही फैसले में यह भी कहा है कि फैसले के खिलाब उपरी अधालत पे अपनी अपिल करने के पुरू उन्हें जुर्मना की रकम चुकाना होगा राची प्रकृति की गोद में वसा है जहरने के सहर के रूप में पहस्चान है राची का जारकन की राइधानी राची की पाचान जहरने वाले सहर के रूप में रही है इस सहर पर प्रकृति ने अपना संदरी खुल कर लूटाया है प्रकृति सुन्दता के दम पर राची ने खुबसुरत प्रेटक अस्थलों के रूप में देश विदस के प्रेटन मांचित पर यहां बेहतरिन पिकनिक अस्थल है प्रेटक शुटियां गुजारने हर और सिहां आते हैं गर्मियों की समक्ष समय अप्षाक्रित ठंडे मोसम के कारण एक समय या बिहार की राजधानिक वातती थी चंद्चूंदरी जलप्रपात पत्रातु घाटी पलानी जहरना देखने भ दोस्तों अगर आप चैनल पर नई होते प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे लाइक कर दीजे और केमेंट जरू कीजेगा आपकी शेत्रे से हो हम आपके शेत्र के समाचार को भी प्रस्तुत कर सके इसके साथ ही आज की समाचारों पस इतना ही दीजे हमें इजाजत न